मान्देव रिदी की मांग को लेकर जेल अन्मेडिकल कॉलेज के इंटर्न डॉक्टर्स ने निकाला पैदल मार्च मान्दे बढ़ाने की मांग को लेकर जेपर में पिछले तीन दिन से भूखरताल पर बैठे इंटर्न डॉक्टर्स के समर्थन में अब अजमेर के इंटर्न डॉक्टर्स ने जेल अन्मेडिकल कॉलेज तक पैदल मार्च निकाला और सरकार से उनकी मांगों पर सहानू भूती पूर्वक विचार करने की अपील की इंटर्न डॉक्टर्स का कहना है कि मौजूदा समय में उन्हें सिर्फ 7000 रुपे का मांदे दिया जा रहा है वे अन्य राज्यों की तुलना में बेहत कम हैं और इससे वे अपनी बुनियादी जरुरतों को भी पूरा नहीं कर पा रहे ह यदि सरकार उनकी मांग नहीं मानती है तो वे भी भूखरताल शुरू कर देंगी इनका कोई इन्शूरेंस है नहीं कुछ हो रहे उसके बावज़ूद भी लगातार को कोविड के अंदर भी डूटी कर रहे हैं तो सरकार को शहर्चता दिखायते हुए इनकी मांगों को मानना चाहिए सबसे कम है बारत के अंदर काफी मैडिल कोलेजेज हैं और जो राजे हैं उनकी अगर कई बीमारी राजे हैं वहां भी आप देखें जो कि रास्तान तो काफी प्रोग्रेसिव हैं वहां भी बहुत अच्छी मलोगे स्टाइफंड है इंटर्न डॉक्टर का यहां आप कि नियुनतम मजदूरी से विकम इनको दिया जा रहा है वो जो इंटर्न डॉक्टर की एसोसियेशन है उनका जो फैसला होगा उसके साथ में रेजिडेंट एसोसियेशन भी आपस मैं समन्विय स्थाफित करके और अपनी रण निती बताएगा है मैं डॉक्टर सुक्फिर पिछले कुछ दिनों से हमारे इंटर्ण डॉक्टर लगातार सरकार से डिमांड कर रहे हैं और लगबग साथ महिने का समय निकल चुका है इनकी एक बेसिक मांग है कि इनका जो महिने का वेतन है वो मातर साथ जार रुपा है जिसमें इनका घर परिवार चलाना या रहना य इनको स्टाइफंड दिया जाए और इनकी मांगे मानकर हरतार तुलबाई जाए और फिर भी यह दिया आगे सरकार इनकी मांग नहीं मानती है और इसी तरह अपने हट दर्मिता पर अड़ी रहती है तो आगे जो भी इंटर्ण डॉक्टर एसोसेशन जो भी आगे कारी वहि टेस्ट करेंगे डॉक्टर गोवर्दन सेनी प्रेजडेंट आर्डी अजमेर्ट